हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम बात करेंगे MA History MHI-09 भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन Indian National Movement के बारे में। दोस्तों, ये जो बुक है आपकी बहुत इजी बुक है। इसके अंदर में नॉर्मली हमें ये पढ़ना है कि भारत को आज़ादी किस प्रकार से मिली। जो भारत आज इस समय हम देखते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस में जो हमें आज़ादी मिली और हम आज़ाद भारत में रहते हैं, तो ऐसा तो था नहीं कि एक बार में मिल गया हमें आज़ादी। उसका संघर्ष बहुत बड़ा रहा, बहुत सारे आंदोलन हुए, बहुत सारे लोगों का बलिदान रहा, बहुत सारी विचारधाराएं रही उस आंदोलन को लेकर। तो हमें इस बुक के अंदर में नॉर्मली भारत की आज़ादी के संघर्ष को पढ़ना है कि किस तरह से आज़ादी मिली, ठीक है, भारत का राष्ट्रीय आंदोलन किस प्रकार से चला, क्या क्या चीज़ें हमें देखने के लिए मिला, उसके बारे में हमें पढ़ते हैं इस बुक के अंदर में। तो ईजी है, ईजी इसलिए है क्योंकि आप ईजिली कनेक्ट कर पाते हो उन सभी टॉपिक से अपने आप को, ठीक है, और आपने बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो, ऑलमोस्ट उन टॉपिक के बारे में सुनते हुए आ रहे हो, तो ईजी है इसको पढ़ना और समझना। पर हम इसके बारे में डिस्कस क्यों कर रहे हैं यहाँ पर, तो आपका एग्जाम का डेट बहुत ज़्यादा पास आ चुका है, हमारे पास समय नहीं है, एक से दो दिन बाकी है और एक से दो दिन के अंदर में पूरे बुक को डिटेल में पढ़ना इंपॉसिबल है। मैंने भी ज़्यादा करवा नहीं रखा है आपको। तो उस समय पे सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है कि हम सेलेक्टिव स्टडी के थ्रू, ठीक है, हम सेलेक्टिव स्टडी करें, उसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं कि जल्दी हम ईजिली कवर कर पाएंगे अपने चैप्टर्स को, जो भी चैप्टर्स हैं उसको हम कवर कर पाएंगे। सेलेक्टिव स्टडी में होता क्या है कि एक पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, ठीक है, हमने ये देखते हैं कि हाँ भैया इस यूनिट के अंदर में ये लेसन है, इस लेसन के अंदर में पर्टिकुलर ये टॉपिक है जो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बन सकता है, इस टॉपिक के बेस पे ये क्वेश्चन बनते हैं, इस क्वेश्चन का पैटर्न ये हो सकता है एग्जाम में पूछे जाने का, इस क्वेश्चन का जो पैटर्न तो ये समझ में आ गया, उसका आंसर हम ऐसे लिख सकते हैं, ये हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। जैसे ही हमें समझ में आता है कि ये आंसर लिखना है तो फिर आप इजीली लिख पाओगे। तो मतलब यहाँ पे शॉर्ट डिस्कशन होता है एक शॉर्ट वीडियो की मदद से कि ये चीज़ें इस पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में रहता है और ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है आपके एग्जाम के समय में, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। ये पूरा एक शॉर्ट वीडियो होने वाला है जिसके अंदर में हर एक वीडियो के अंदर में एक पर्टिकुलर यूनिट को हम सॉल्व करेंगे MHI-09 का, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर में हम बात करेंगे यूनिट फर्स्ट की, ठीक है, और भी जो अगले वीडियोस होंगे उसके अंदर में आगे की अदर यूनिट्स के बारे में हम बात करेंगे। तो आज हम यूनिट फर्स्ट की बात करेंगे जहां पे हम बात करने वाले हैं प्रस्तावना, इंट्रोडक्शन की। तो प्रस्तावना की यूनिट के अंदर में टोटल चार लेसन आते हैं, जिसमें हमारा पहला लेसन आता है राष्ट्र और राष्ट्रवाद। इस लेसन के अंदर में जो पहला क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन ही बनकर आता है कि राष्ट्र और राष्ट्रवाद है क्या, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली हमें बताना है कि राष्ट्र होता क्या है, राष्ट्रवाद होता क्या है। तो फॉर एग्जाम्पल हम भारत में रहते हैं तो भारत क्या है, एक तरह से चारों तरफ से कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह की सीमाएं हैं, बाउंड्री है, ठीक है। जैसे देखोगे तो एक तरफ में पाकिस्तान है, दूसरी तरफ में आपका चीन पड़ता है, ठीक है, बांग्लादेश पड़ता है, ठीक है। तो ये सारा क्या है, भारत की सीमाएं हैं, बाकी इधर समुद्री सीमाएं हैं हमारी। तो ये जो भारत की बाउंड्री है ना, जो भारत को डिफाइन करती है कि ये इंडिया है, ठीक है, जो सीमाएं हैं, दिल्ली के अंदर में रहता है, दिल्ली की एक सीमा है, ठीक है, एक हरियाणा उत्तर प्रदेश से सटा हुआ है, इस तरह से एक सीमा है ना। तो वो जो सीमा होता है क्षेत्र, उसको हम राष्ट्र के तौर पे संबोधित करते हैं और उस राष्ट्र के प्रति जो हमारी भावनाएं होती है ना, ठीक है, उसको हम राष्ट्रवाद कहते हैं, ठीक है। एक कंट्री के प्रति जो भी आपकी संभावनाएं हैं, जो भावनाएं हैं, आपको उसके प्रति जो भावना व्यक्त करते हो वो आपको राष्ट्रवाद कहलाता है, ठीक है। सिंपल सी बात है, सिंपल सा हम डेफिनेशन के तौर पर ये समझ लेते हैं।
यहाँ पे आप क्या बताओगे, जो क्वेश्चन बनकर आता है राष्ट्र और राष्ट्रवाद क्या है, तो यहाँ पे कई सारे इतिहासकार रहे, ठीक है, जो इसके बारे में उन्होंने व्यक्त किया, अपनी जो विचारधारा थी उसको व्यक्त किया, ठीक है, अपने अप्रोचेस को यहाँ पे सामने रखा। क्या कौन कौन से थे, तो एली कड्यूरी, ग्लेनर, ठीक है, टॉम नैंड, ये सारे इतिहासकार को आप डिफाइन करोगे कि इन्होंने क्या बोला, इनके हिसाब से राष्ट्र क्या होता है, राष्ट्रवाद क्या होता है, इन्होंने किस तरह से इसको डिफाइन किया, वो यहाँ पे आप एक्सप्लेन करोगे। एक ही क्वेश्चन यहाँ पे बनता है। सेकंड चैप्टर की बात करूं मैं तो सेकंड चैप्टर का आपका नाम है उपनिवेश विरोधी राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन एशिया और अफ्रीका। मतलब देखो उपनिवेश होता है क्या है, उप मतलब होता है किसी के ऊपर, निवेश मतलब इन्वेस्टमेंट करना, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि पैसा लगाया उसने उसके ऊपर में, मतलब एक तरह से अधिपत अपना कायम करना, ठीक है, किसी के ऊपर में, उपनिवेश का मतलब ये। जैसे हम ब्रिटेन ने क्या किया, ईस्ट इंडिया कंपनी आई हमारे यहाँ पे और हमें अपना उपनिवेश बनाया, भारत को अपना उपनिवेश बनाया, ठीक है, वो उपनिवेशक बने, हम उपनिवेश बन गए उनके, ठीक है, उसने हमारे ऊपर अपना आधिपत्य कायम कर लिया, ठीक है, हमें अपना गुलाम बना लिया एक तरह से। तो उपनिवेश का किस प्रकार से विरोध हुआ और उसका राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन, उस विरोध को लेकर स्वतंत्रता आंदोलन किस तरह से बना, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन मतलब पूरे राष्ट्र भर में, पूरे देश के अंदर में किस तरह से वो स्वतंत्रता आंदोलन बना, स्पेशली एशिया और अफ्रीका के अंदर में, इस चैप्टर के अंदर में हमें ये पढ़ना है। यहाँ पे दो क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन ये बनता है कि राष्ट्रवाद की उत्पत्ति कैसे हुई एशिया और अफ्रीका के अंदर में, ठीक है, आपको यहाँ पे बताना होगा कि राष्ट्रवाद जो है उसकी उत्पत्ति कैसे हुई एशिया और अफ्रीका के अंदर में, ये क्वेश्चन रहता है, इसको थोड़ा सा पढ़ के जाइएगा। दूसरा ये रहता है कि रा, राष्ट्रवादी आंदोलन के आर्थिक संदर्भ क्या रहे, ठीक है, आर्थिक रीजंस क्या रहे जिसके कारण से राष्ट्रवाद की भावना आई। कई बार तो ये रहता है कि चलो भैया आपके अंदर में देश की भावना थी तो आपने राष्ट्रवाद को किया, अपने देश के लिए लड़ने लड़ना स्टार्ट कर दिया, पर आर्थिक संदर्भ भी था क्या, कोई इकोनॉमिकल टर्म भी था क्या वहां पे राष्ट्रवाद की भावना के लिए? तो इकोनॉमिकल टर्म क्या होता है कि जैसे मान लो किसी ने मेरे ऊपर कब्जा कर रखा है, मेरे घर के ऊपर में किसी ने अपना उपनिवेश कायम कर लिया, कब्जा कर लिया, कॉलोनियल बना लिया मेरे घर को, और मुझे पूरी तरह से बाउंडेड कर दिया कि मैं अपनी आर्थिक सोर्स को उपयोग नहीं कर सकता, ठीक है, जो भी मैं इनकम सोर्स है मैं उसको, मुझे उसको देना पड़ रहा है टैक्स के रूप में, अलग अलग तरीके से देना पड़ रहा है, मैं बाउंडेड हूं कि मैं अपनी चीज़ों का उपयोग नहीं कर सकता, जो भी मेरे रिसोर्स है उसका मैं सही तरीके से उपयोग नहीं कर सकता। तो उस टाइम पीरियड पे क्या होगा कि कहीं ना कहीं मेरे मन में उससे लड़ने की भावना आएगी, संघर्ष की भावना आएगी, और वही जो संघर्ष की भावना है ना, अगर मेरे कंट्री के प्रति, अगर मेरे घर के प्रति आ जाएगी ना, ठीक है, जो मेरी सीमा है, जो बाउंड्री को उसने कॉलोनियल किया है, उपनिवेश कायम किया है, तो वहां पे आर्थिक राष्ट्रवाद के तौर पे हम उसको देखते हैं, ठीक है, समझ में आता है। इसके अंदर में यही दो क्वेश्चन बनते हैं। पहला तो ये राष्ट्रवाद की उत्पत्ति कैसे हुई एशिया और अफ्रीका के अंदर में, और आर्थिक राष्ट्रवाद क्या है उसके बारे में यहाँ पे आता है कि आर्थिक राष्ट्रवाद का जो पूरा ये संदर्भ है वो क्या है, ठीक है, राष्ट्रवाद के अंदर में आर्थिक जो संदर्भ है वो क्या है आपको वहां पे डिफाइन करना होगा, ठीक है। अगला हम यहाँ पे बात करते हैं चैप्टर नंबर थ्री का, जिसमें हम बात करते हैं भारतीय राष्ट्रवाद के परिप्रेक्ष्य वन के बारे में, ठीक है, कि भारतीय राष्ट्रवाद है क्या।
तो यहाँ पे भारतीय राष्ट्रवाद की अगर बात करोगे तो भारतीय राष्ट्रवाद को तीन परिप्रेक्ष्य से पढ़ा जाता है, प्रोस्पेक्टिव से पढ़ा जाता है। पहला प्रोस्पेक्टिव की अगर बात करो तो उपनिवेशवादी परिप्रेक्ष्य, ठीक है। उपनिवेशवादी क्या, जिसने हमें गुलाम बनाया उसके हिसाब से भारतीय राष्ट्रवाद कैसा है, ठीक है। जैसे ब्रिटेन ने हमें गुलाम बनाया ना, तो ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटेन के हिसाब से हमारा राष्ट्रवाद क्या है, उन्होंने क्या माना कि भारतीय राष्ट्रवाद है किस प्रकार का। तो उन्होंने ये मानकर चला कि भारतीय राष्ट्रवाद क्या है कि कुछ लोगों का एक मतलब विचारधारा है, ठीक है, जो ब्रिटेन से लड़ रहे हैं, ठीक है। ब्रिटेन मतलब क्या, वो अपने आप को सही दिखा रहे हैं कि भैया मैं सही हूं और जो सामने वाला लड़ने वाला जो व्यक्ति है वो गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे उपनिवेशवादी परिप्रेक्ष्य पहला आ जाता है, जिसके अंदर में जेम्स मिल और जॉन सीले करके कई सारे इतिहासकार वहां पे अपनी विचारधारा को रखते हैं। दूसरा यहाँ पे आता है जो यहाँ पे परिप्रेक्ष्य आता है प्रोस्पेक्टिव राष्ट्रवादी परिप्रेक्ष्य। भैया राष्ट्रवाद की बात करें तो राष्ट्रवादी भी इतिहासकार भी हैं, वो भी अपना पक्ष रखते हैं कि भैया राष्ट्रवाद हमारे हिसाब से क्या है, भारतीय राष्ट्रवाद राष्ट्रवादी लोगों के हिसाब से क्या है। तो यहाँ पे आर सी मजूमदार, ठीक है, आर के मुखर्जी, सुभाष चंद्र करके कई सारे और भी इतिहासकार आते हैं। यहाँ पे मैंने तीन के नाम बताया आपको, ठीक है। तो इनके हिसाब से बताया गया कि भैया हमारा राष्ट्रवाद क्या है, भारतीय राष्ट्रवाद उनके अकॉर्डिंग क्या है, किस तरह लिए वो लड़ रहे हैं, ठीक है, क्यों जरूरत पड़ा, उन्होंने यहाँ पे अपना डिफाइन किया, मतलब अपना पक्ष रखा। तीसरा यहाँ पे हम बात करते हैं मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य का। उस समय मार्क्सवादी जो विचारधारा थी बहुत ज्यादा उग्र थी और पूरे विश्व के अंदर में अग्रसर विचारधारा के तौर पर देखी गई। तो वहां पे मार्क्सवादियों ने भी राष्ट्रवादी विचारधारा को यहाँ पे अपना रखा कि भैया राष्ट्रवादी विचारधारा मार्क्सवादी के अकॉर्डिंग क्या होता है, ठीक है। तो वो यहाँ पे बताया गया। तो इसके अंदर में क्या क्या कौन कौन से आते हैं, तो आरपी दत्त, ए आर देसाई, ये सारे जो मार्क्सवादी समर्थक थे उन्होंने यहाँ पे अपना पक्ष रखा कि भारतीय राष्ट्रवाद क्या है। तो यहाँ पे एक ही क्वेश्चन बनता है कि, कि भारतीय राष्ट्रवाद का परिप्रेक्ष्य क्या है। तो यहाँ पे तीन तरह से पूछा जा सकता है कि भारतीय राष्ट्रवाद के परिप्रेक्ष्य को उपनिवेशवादी परिप्रेक्ष्य के तरीके से समझाइए, ठीक है, जिसमें जेम्स मिल, जॉन सीले का एग्जाम्पल दे सकते हो, उनके बारे में बता सकते हो, ठीक है। या फिर दूसरा पूछा जाएगा राष्ट्रवादी, भारतीय राष्ट्रवाद परिप्रेक्ष्य क्या है राष्ट्रवाद के संदर्भ में, या फिर भारतीय राष्ट्रवाद क्या है मार्क्सवादी के संदर्भ में। इस तरीके से क्वेश्चन यहाँ पे बनकर आते हैं। तो तीन टॉपिक्स होते हैं, तीनों टॉपिक्स को पढ़िएगा जिससे आपको चीजें समझ में आए और आप इजीली उसको कर सकें, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अगले हम चैप्टर की ओर बढ़े, चैप्टर नंबर फोर्थ, जहाँ पे हम बात करते हैं भारतीय राष्ट्रवाद के परिप्रेक्ष्य टू के बारे में। यहाँ पे हम बात करेंगे प्रोस्पेक्टिव इंडियन नेशनलिज्म को लेकर कि किस तरह के और भी हैं। तो यहाँ पे भारतीय राष्ट्रवाद को लेकर दो और प्रोस्पेक्टिव सामने आते हैं। ये तो तीन अलग अलग विचारधारा थी, अलग अलग प्रोस्पेक्टिव थी। यहाँ पे दो और प्रोस्पेक्टिव क्या आते हैं, एक आता है कैम्ब्रिज स्कूल का, ठीक है। कैम्ब्रिज स्कूल आपने MHI-03 के अंदर में बहुत डिटेल में पढ़ा होगा कैम्ब्रिज स्कूल के बारे में कि कैम्ब्रिज स्कूल की विचारधारा है क्या, वो क्या बोलती है, क्या कहती है, उसके बारे में आपने पढ़ा। दूसरा यहाँ पे आता है सबाल्टर्न अध्ययन। यहाँ पे भी दो, इस चैप्टर में भी दो अलग अलग पर्सपेक्टिव आ जाती हैं, पहला कैम्ब्रिज स्कूल का और दूसरा सबाल्टर्न अध्ययन। देखो कैम्ब्रिज स्कूल का क्या कहना था, कैम्ब्रिज स्कूल की जो विचारधारा थी वो ऑलमोस्ट उपनिवेशवादी विचारधारा से मिलती जुलती थी। उसका रीजन ये था कि कहीं ना कहीं कैम्ब्रिज स्कूल के जो इतिहासकार रहे या जो विचारक रहे वो बायस थे ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रति, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी के पूर्व जो अधिकारी थे वो कैम्ब्रिज स्कूल की विचारधाराओं के अंदर में अपनी बातें रखते थे, ठीक है। तो उसके कारण से वहां पे कहीं ना कहीं छवि मिलती है ईस्ट इंडिया कंपनी के समर्थन में बोला जाता है कि उपनिवेशवादी विचारधारा सही थी, ठीक है। जो साम्राज्यवादी विचारधारा, उपनिवेशवादी विचारधारा थी, कॉलोनियल पीरियड के जो वर्क थे उसको अप्रिशिएट करते हुए यहाँ पे कैम्ब्रिज विचारधारा दिखती है, ठीक है, उसको सपोर्ट करते हुए यहाँ पे दिखती है। पर वहीं पर अगर सबाल्टर्न अध्ययन की बात करो कि सबाल्टर्न अध्ययन क्या है, तो एक निम्न जो मतलब सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में नॉर्मली निम्न स्तर की जो होता है कि निम्न वर्गों को हम छोड़ देते हैं, किस तरह से हम सबाल्टर्न अध्ययन करते हैं तो क्या चीज़ें रहती हैं, ठीक है। राष्ट्रवाद के अंदर में हम निम्न वर्ग को शामिल कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, ठीक है, उसका क्या भागीदारी है, उसके बारे में यहाँ पे डिस्कशन किया जाता है, ठीक है। ये दोनों टॉपिक को आपने MHI-03 के अंदर में पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो वीडियोस मैंने डाल रखी है, वहां पे भी आप देखोगे तो डिटेल में आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो ये यूनिट फर्स्ट के पूरा ये लेसन था, ठीक है। आई होप सो आपको समझ में आया होगा। अगले वीडियो के अंदर में हम यूनिट सेकंड के बारे में बात करेंगे, ठीक है, जो यहाँ पर आपका निर्माणकारी चरण के बारे में हम देखेंगे कि क्या क्या फॉर्मेटिव फेजेस रहे भारत के अंदर में, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। बट वीडियो को यहाँ पे एंड करते करते एक सजेशन आप सभी स्टूडेंट को देना चाहूँगा, मैं ऐड करना चाहूँगा यहाँ पे वीडियो को लास्ट में। अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, ठीक है, तो MA History की जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं, चाहे MHI-01 से लेकर MHI-010 तक का, आपकी उस सभी वीडियोस The E Nub पर अवेलेबल है, ठीक है। लास्ट फाइव ईयर की क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देखें, जिससे आपको ऑलमोस्ट 90% सिलेबस कवर हो जाएगा, बहुत अच्छे नंबर गेन कर सकते हो उससे आप, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो देखें, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो देखें, वो आपको बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेंगे। लेसन्स की वीडियोस डली हुई हैं और ये सारी वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है, फ्री में अवेलेबल है, ठीक है। अगर आप पेड क्लासेस लेते हो तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, फ्री में अवेलेबल मिल रहा है, चीज़ें मिल रही हैं, तो आप उसको यूज़ करें और अच्छे नंबर ला सकते हैं, ठीक है। जो भी वीडियो के रिस्पॉन्स रहा आपको समझ में आया, वीडियो नहीं आया, कोई चीज़ें में कहीं कन्फ्यूजन है, कहीं पे मेरे से कोई चीज़ छूट गया है, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। कोई सजेशन हो वो भी कमेंट कर सकते हैं। अगर व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ना हो तो कमेंट कीजिएगा, मैं व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दे दूंगा, जहाँ से आप डायरेक्टली जुड़ सकते हैं, जहाँ पे आप बेनिफिट ले सकते हैं मेरी चीज़ों का। तो bye bye, take care, all the best friends, take care.